Hello guys, welcome back to our channel. आज मैं आपसे Indian hockey के बारे में बातचीत करने वाला हूँ। ग्राहम रीड ने इंडियंस इंडियाज़ मेंस hockey के हेड coach से इस्तीफ़ा दे दिया है। ग्राहम रीड 2019 में मेंस hockey टीम की हेड coach की कमान संभाली थी। ग्राहम रीड ने टोक्यो समर ओलंपिक्स में इंडिया को ब्रॉन्ज मेडल जिताने में हेल्प की थी। इंडिया ने इस मैच में जर्मनी को हराया था। इंडिया ने लगभग उन बयालीस साल बाद पोडियम पर फिनिश किया था। लास्ट टाइम हम 1980 में गोल्ड मेडल जीतने में कामयाब रहे थे। इस बार हम ब्रॉन्ज मेडल जीत पाए। पहले हमारा देश hockey में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करता था, बट 1980 में फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल hockey ने नियमों में बदलाव कर दिया था। उसके बाद भारत का परफॉर्मेंस काफ़ी ख़राब रहा। ग्राहम रीड ने भारत को काफ़ी अप किया है, काफ़ी अपग्रेड किया है in football terms. Graham Reid एक ऑस्ट्रेलियन hockey प्लेयर रहे हैं, यह एक डिफेंडर थे। ग्राहम रीड ने भारत को दोबारा उसी कामयाबी दिलाने में पूरी कोशिश की है जहां तक जहां हम 1980 तक थे। काफ़ी हद तक हम कामयाब भी रहे हैं रहे हैं। अभी हमें काफ़ी सफ़र करना बाकी है, अपना पहले वाला मुकाम हासिल करना, जो कि इंडिया hockey टीम पहले अपना दबदबा कायम रखती थी। ग्राहम रीड ने हाल ही में हुए हॉकी वर्ल्ड कप में ख़राब प्रदर्शन के चलते हुए इंडिया मेंस hockey की टीम के हेड coach से इस्तीफ़ा दे दिया है। ग्राहम रीड को ग्राहम रीड को इस वीडियो के ज़रिए मैं और आप एक छोटा सा ट्रिब्यूट या thank you बोलने की कोशिश कर रहे हैं। Thank you for Graham Reid for giving such a magical moment for hockey lovers and Indians nationals. Wish you wishing you best of luck in your future. Thank you guys for support me. Please sub share, subscribe and like. God bless you all. Jai Hind, Jai Bharat.